नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Defence knowledge में। दोस्तों, पिछले पाँच से छः दिनों के अंदर भारत का डीआरडीओ लगातार अपने एक से बढ़ के एक हथियारों का परीक्षण कर रहा है। और एक चीज़ आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा कि भारत ने पिछले दिनों में जो परीक्षण किए हैं, जिन हथियारों का परीक्षण किया है, उन्हें युद्ध की वास्तविक ज़रूरत कहा जा सकता है। क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि बड़े-बड़े हथियारों को युद्ध में बहुत जल्दी यूज नहीं किया जाता है। पहले ऐसे ही हथियार यूज किए जाते हैं, जैसे आप लोगों को पता होगा कि भारत ने एस एफ डी I technology का यूज़ किया और इसका परीक्षण किया और इस मिसाइल को भारत वास्तव में युद्ध में यूज कर सकता है। इसी तरीके से आप लोगों को पता होगा पिनाका रॉकेट लॉन्चर का परीक्षण किया तो वो भी युद्ध में पहले ही यूज किया जा सकता है। हेलीना मिसाइल का टेस्ट किया तो हेलीना मिसाइल का भी परीक्षण के फायदे आपको युद्ध में देखने को मिल सकते हैं। लेकिन काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई आपने कहा था कि k-5 missile का परीक्षण होगा, अभी उसको लेके कोई खबर नहीं आई है। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे आप ये जान लीजिए कि भारत का डीआरडीओ किसी भी हथियार का परीक्षण करता है तो उसे पहले दुनिया को बिल्कुल भी नहीं बताता है। और यहाँ पे मैंने अपनी वीडियो में ये कहा था कि भारत k-5 missile का परीक्षण कर सकता है और अभी 16 तारीख तक नो टाइम एरिया वार्निंग जारी है और इस बीच अगर देखा जाएगा तो भारत अपनी k-5 missile का परीक्षण कर सकता है, क्योंकि इस टाइम सबसे ज़्यादा अगर किसी मिसाइल की भारत को ज़रूरत है तो वो है k-5 missile, क्योंकि k-5 missile चाइना के अंदर दहशत बना देगी और चाइना इस टाइम भारत को घेरने का भी प्रयास कर रहा है। वो बॉर्डर के किनारे नए-नए गांव बसा रहा है, जिसकी वजह से वो अपने सैनिकों को छुपा सकेगा, आम सिविलियन को वहां पे बसाकर अपने सैनिकों को उनके घरों में छिपा सकेगा। इसकी वजह से दोस्तों भारत के लिए आगे बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है और इन्हीं सब कारणों की वजह से भारत अपने पहले उन हथियारों का परीक्षण कर रहा है जिनकी उन्हें एक्चुअल ज़रूरत है। बाकी आपको ये पता होगा कि हमारी के फोर जो मिसाइल है उसकी रेंज में पूरा का पूरा पाकिस्तान, पूरा का पूरा चाइना आ जाता है। तो दोस्तों उम्मीद हमें यह है कि भारत जल्दी से जल्दी k-5 missile का परीक्षण कर ले, क्योंकि k-5 missile वाकई में एक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक SLBM missile है जिसकी रेंज 7000 किलोमीटर के आसपास बताई जा रही है। और 7000 किलोमीटर होने के बाद आप ये अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि दुनिया का कोई भी देश इसके मार से बिल्कुल भी नहीं बच सकता है। लेकिन दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत को अभी k-5 missile का परीक्षण करना चाहिए या फिर नहीं? नीचे कमेंट्स बॉक्स में जाइए, कमेंट्स कीजिए। वीडियो समाप्त करने से पहले बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, जाइए फटाफट चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। दोस्तों चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।